Dr Shanti SB singh अपने आप में रेनॉल्ड डॉक्टर हैं। इनका नाम बहुत लोगों को 40 साल से बेचारी सेवा दे रही हैं और मैं चाह भी रहा था कि मैम के इस नाम को और 40 साल आगे लेकर जाऊं, इसलिए IIMT medical Meditech private limited ने doctor Shanti Singh, Shanti SB Singh hospital नाम को चुनकर इसको आगे करने की कोशिश किया है। मेट्रो सिटी में नहीं, सबसे पहले मैं bihar के जितने भी ज़िले हैं उस ज़िलों में ये हमारी एक फार्मेसी का भी आयोजन रहेगा।
स्वास्थ्य केंद्र जो है वही बीमार नजर आएगा, तो क्या बीमार लोगों का इलाज करेगा? नमस्कार, Divyanation देख रहे हैं आप। तो आज मैं राजधानी patna में हूं और patna में doctor SB Singh hospital का उद्घाटन होना है आने वाला 11 जून को, और उसी उद्घाटन को लेकर क्या कुछ इस अस्पताल में व्यवस्था है, कौन इसके मैनेजिंग डायरेक्टर हैं और क्या कुछ इस हॉस्पिटल में bihar के अन्य हॉस्पिटल से अलग है, हम उसी पर चर्चा के लिए आज हमारे साथ यहाँ के managing director Manish Kumar Khadge ji sir हैं। तो सर आपका स्वागत है।
नमस्कार। एक्चुअली कमिंग 11 जून को Dr Shanti SB singh hospital, जो कि IIMT Meditech private limited के अंतर्गत है, जिसका शुभारंभ होने जा रहा है, उद्घाटन होने जा रहा है। उद्घाटनकर्ता जो हैं माननीय उप मुख्यमंत्री जी हैं श्री तेजस्वी प्रसाद यादव जी और, अ, श्रीमती शीला कुमारी मंडल जी हैं, जो कि bihar की परिवहन मंत्री हैं। देखिए, उद्घाटन के लिए तो ज़रूर हम कहते हैं कि मिनिस्टर लोग आएँ, उनका हम सम्मान करें, उनके साथ रहें, लेकिन उनके साथ भी एक समस्या होती है, कभी-कभी उनके लिए भी टाइम निकालना बहुत टफ हो जाता है। लेकिन हमारी कोशिश है कि वो लोग आएंगे और आएंगी, ताकि इस हॉस्पिटल का मान सम्मान बढ़ेगा, उनका भी मान सम्मान बढ़ेगा। और अभी जस्ट हमारे भाई बोले हैं कि इस हॉस्पिटल में क्या-क्या सुविधाएं हैं, किस प्रकार की तैयारी है। तैयारी के पॉइंट ऑफ व्यू से यदि हम देखें तो सबसे पहली बात कि हमारा जो हॉस्पिटल है उसमें अच्छे-अच्छे डॉक्टर हैं। जो हमारे नेफ्रो के डॉक्टर हैं doctor Vinod Kumar Singh, last 35 years से patna में सेवा दे रहे हैं। एचओडी थे पीएमसीएच में, रिटायर हो गए सर, और उन्होंने कोई और हॉस्पिटल ज्वाइन नहीं कर कर हमारे हॉस्पिटल को ज्वाइन किए हैं ताकि वो अपनी सेवा दे सकें और इस bihar को स्वास्थ्य के पॉइंट ऑफ व्यू से और अच्छा कर सकें। एक और अच्छे gynaecologist हैं, अ, श्रीमती रागनी कुमारी, और वो भी अच्छी gynaecologist हैं, वो भी सेवा दे रही हैं। और patna में जो सबसे अच्छे गैस्ट्रोलॉजिस्ट कहा जाए तो हमारे लिए डॉक्टर संजीव कुमार सर हैं, जो कि हर एक प्रकार का ईआरसीपी जैसे बड़े बड़े टेस्ट को यूँ कर लेते हैं और उनका नाम पेशेंट लेता है। एक रिनॉल्ड डॉक्टर हैं वो, वी के सर रिनॉल्ड डॉक्टर हैं, Dr Shanti Singh renowned doctor हैं, डॉक्टर रागनी रेनॉल्ड डॉक्टर हैं। इन लोगों की पूरी टीम है। इतना ही नहीं, डॉक्टर शशांक भी हैं जो कि नेफ्रो के अच्छे सर्जन हैं और बहुत सारे एसोसिएट डॉक्टर हैं जिनका सेवा है। और वो सेवा इसलिए है कि हम बिहार में ये सेवा एक अच्छे वे में प्रदान कर सकें। इतना ही नहीं, और भी ऐसी चीज़ें हैं, जैसे अभी जस्ट कुछ देर पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस में हमने बताया कि जो आपका हेल्थ कार्ड है वो भी हम लोग बहुत जल्द शुरू कर देंगे यहाँ।
तो सर, कहीं ना कहीं कहा जाता है कि जो बच्चे जन्म लेते हैं वह उनका एक जीवन का मंदिर होता है माँ का गर्भ, और उस गर्भ से बच्चा पैदा लेकर पृथ्वी पर आते हैं और अपना जीवन चलाते हैं। जीवन पर आने, पृथ्वी पर आने के बाद कई सारी अप्रिय घटना भी होती है, कई तरह की घटनाएं होती है, उसमें कहीं ना कहीं दूसरे जिंदगी के लिए जो है अस्पताल में आते हैं और उसी अस्पताल यानी कि मंदिर के रूप इसको माना जाए उन सभी जीवन और मृत्यु के बीच में खेल रहे खिलाड़ियों के लिए, खेल रहे मनुष्यों के लिए। तो यह कहीं ना कहीं एक डॉक्टर को पृथ्वी का भगवान कहा जाता है, वो भी साक्षात भगवान।
बिल्कुल बिल्कुल, आपकी बात से मैं हंड्रेड परसेंट सहमत हूँ। और जितने भी डॉक्टर्स हैं, जितने भी, ऐसा नहीं कि जो हमारे यहाँ हैं, जितने भी डॉक्टर हैं सभी भगवान हैं। जब हम परेशान होते हैं तो भगवान को मन से याद जरूर करते हैं, लेकिन ट्रीटमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से हम डॉक्टर के पास जाते हैं। और हमारी कोशिश है, हमारी आईएमटी की कोशिश है कि हम इस चीज़ को और कंटिन्यू कर सकें। इतना ही नहीं, बहुत जल्द within the ten to fifteen days, हमने इससे पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस में बता चुका है कि भागलपुर में भी हमारी बहुत बड़ी एक यूनिट है। यहाँ उस जगह भी आईआईएमटी के बैनर के नीचे the hope hospital है हमारा, उसका भी बहुत जल्द within the ten to fifteen days में इनॉग्रेट करा रहा हूँ। और ऑलरेडी इनॉग्रेशन का डेट पिछले मंथ था, लेकिन बहुत बनाने में टाइम लगता है। आपको पता होना चाहिए कि आज भी patna और भागलपुर में अंतर तो ज़रूर है, ठीक है, चाहे वो ट्रांसपोर्टेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से हो, ठीक है, और डे बाय डे हो रही है, काम हो रहा है। विद इन द फिफ्टीन डेज उसको भी स्टार्ट कर देंगे। अपने बिहार में एक, ये नहीं कहूँगा कि सस्ते रेट में, रेट नहीं होता है इस चीज़ का। ये कोई खाने का मेन्यू थोड़े है कि रेट होगा। जो रेट बोलते हैं ना, हमें इस बात से चिढ़ होती है। रेट क्या होता है? रेट नहीं है ये, ये एक प्रकार का सेवा है। और आपको पता होना चाहिए कि आज आप एसी में बैठते हैं तो उसका इलेक्ट्रिसिटी बिल आप ही को देना होता है। तो हम एक अच्छे व्यवस्थापक सिद्ध हों, ये हमारी कोशिश है। आईआईएमटी एक अच्छा मैनेज करे, ये हमारी कोशिश है। ऐसा नहीं कि मैं सिंगल मनीष कुमार इस चीज़ को रन कर रहा है, नहीं नहीं नहीं, नहीं, हमारे साथ पूरी एसोसिएट है, हॉस्पिटल के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं। आने वाले कुछ दिनों में हम एक और बड़ी चीज़ को लेकर आ रहे हैं आपके सामने, the chain of pharmacy.
through the IIMT Meditech private limited. ये एक बहुत बड़ी चीज़ होगी, एक अच्छी दवा मिलेगी। और इतना ही नहीं, सिर्फ मेट्रो सिटी में नहीं, सबसे पहले मैं बिहार के जितने भी ज़िले हैं उस ज़िलों में ये हमारी एक फार्मेसी का भी आयोजन रहेगा।
तो बिहार के लिए कहीं ना कहीं यह सौगात की बात है कि मेट्रो सिटी के अलावे जो बिहारवासी अपेक्षा नहीं कर रहे थे वो सारी सुविधाएं बिहार मेडिकल के क्षेत्र में मिलने वाली है और वो भी आईआईएमटी ग्रुप की तरफ से।
बिल्कुल बिल्कुल, IIMT Meditech private limited हमेशा इस चीज़ को मानती है कि हम बेहतर हेल्थ और बेहतर सुविधा प्रदान करेंगे।
तो सर, बिहार में कहीं ना कहीं कहा जाता है यह भी कि डरकर नौका पार नहीं होती और कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, ये पूरा जीवन चलता है और सबों के साथ।
बिल्कुल आप बिल्कुल आप सही कह रहे हैं।
तो उसी तरह आपने कहा कि मैं कोशिश कर रहा हूं और एक के बाद एक, जैसे आपने patna के इस अस्पताल के बारे में इनॉग्रेशन होना है, ओपनिंग सुन है ग्यारह जून को, और इसके साथ साथ the hope hospital जो आप भागलपुर में बता रहे हैं कि इनॉग्रेट होने वाला है, तो इस तरह से और मेडिटेक के बारे में बताया, तो कहीं ना कहीं विकास के स्तर में और खासतौर पे चिकित्सीय विकास के स्तर में बिहार आगे बढ़ रहा है।
बिल्कुल, मैं कोरोना को देखते हुए मैं डर गया था कि नर्सेस कहाँ से आएगी। मैं आपको प्रैक्टिकल बात बताता हूँ, मैं डर गया था कि यहाँ बहुत सारे चीज़ की कमी है हमारे अस्पतालों में। बहुत लोग इकोनॉमिकली सोचते हैं, मैं थोड़ा सा इकोनॉमिकली नहीं हूँ। वैसे नहीं कि कॉर्पोरेट चलाने के लिए पैसे की ज़रूरत नहीं होती है, बिल्कुल होती है, लेकिन थोड़ा सा ये भी सोचना पड़ता है कि जो बीमार हैं, लाचार हैं, उनके लिए कौन है। ठीक है, थोड़ा कम चार्ज हम रखेंगे, सर्विस हम प्रोवाइड करेंगे, हर प्रकार की सर्विस हम प्रोवाइड करेंगे। इतना ही नहीं, बिहार में हेल्थ के लिए यदि हमें बाहर से भी डॉक्टर लाना पड़े, यानी कि मद्रास वगैरह से, तो भी मैं डॉक्टर लाने का काम करूंगा और मैं कर भी रहा हूं। इतना ही नहीं, मैंने अपने इसी लाइफ में एक नर्सिंग कॉलेज, अब दीपक भव नर्सिंग कॉलेज जो है मधुबनी डिस्ट्रिक्ट में, वहाँ का भी मैं एक डायरेक्टर हूँ और अपने हाथों से नर्स को बनाने का काम कर रहा हूँ। ये हमारी सोच है और मैं चाहूँगा युवा जनरेशन के लोगों को कि इस सोच को आप भी फॉलो करें।
तो सेवा परमो धर्म को एक मंत्र लेकर चले हैं और उसी मूल मंत्र पर काम कर रहे हैं मिस्टर Manish Kumar khadge सर। और यह मूल मंत्र जो है बिहार के बिहारवासियों के लिए कितना सिद्ध होगा वह आप लोगों पर भी निर्भर करता है, क्योंकि आपका विश्वसनीयता कहाँ पर है यह देखने वाली बात होगी। और सर, यह प्राइम लोकेशन के बारे में कुछ बता दें जो patna में कहाँ पर है।
देखिए, एक्चुअली लोकेशन तो बहुत ही प्राइम है, राजेंद्र नगर में ये है और near about BSNL office है और Dr Shanti SB singh अपने आप में रेनॉल्ड डॉक्टर हैं। इनका नाम बहुत लोगों को चालीस साल से बेचारी सेवा दे रही हैं और मैं चाह भी रहा था कि मैम के इस नाम को और चालीस साल आगे लेकर जाऊं, इसलिए IIMT medical Meditech private limited ने doctor Shanti Singh, Shanti SB Singh hospital नाम को चुनकर इसको आगे करने की कोशिश किया है।
तो सर, इस अस्पताल में और क्या-क्या सुविधा है जो बिहार के अन्य अस्पताल से अलग है?
देखिए, अन्य अस्पताल की बात हम कहें तो थोड़ा सा मैं आपको बता देना चाहता हूं कि लोग लिख लेते हैं आईसीयू।
लोग लिख लेते हैं एन आई सी यू, लेकिन आप तो पत्रकार भाई हैं, आप वहाँ जाकर देखेंगे तो आपको हकीकत पता चलेगा। और हमारे यहाँ देखना है तो हमारे आईसीयू में जाके देखें कि हम किस प्रकार का फैसिलिटी देते हैं। इतना ही नहीं, हमारे यहाँ किस प्रकार के डॉक्टर हैं, इतना ही नहीं, हम किसी हॉस्पिटल का नाम नहीं लेंगे, बहुत हॉस्पिटल आज भी आप देखेंगे तो जो क्राइटेरिया नहीं है उसके बावजूद भी वो चल रही है। हमारे ऐसा आप नहीं पाएंगे। आप एक बार घूम के जाकर देख लें हमारे हॉस्पिटल को कि हम पब्लिक के लिए क्या सुविधा प्रदान कर रहे हैं। और इतना ही नहीं, यदि आप हर पॉइंट ऑफ व्यू से एनालाइज करेंगे तो अभी डॉक्टर साहिबा बोली है ना कि कोशिश करने वाले की कभी हार नहीं होती है, ये मैं मानता हूँ। और बेहतर की जहाँ तक सवाल है तो याद रखिएगा, हर कोई कहते हैं कि मैं बेहतर हूँ, ये कहने की बात है। आप एक बार वहाँ जाएं, एक बार देखें, तब आपको पता चलेगा कौन बेहतर है। ब्रांड खुद बनते हैं लोग, ब्रांड खुद बनते हैं। एक ह्यूमन साइकोलॉजी होनी चाहिए आपकी कि मैं ब्रांड हूँ तो आप ब्रांड हैं। आप ऐसा काम करें तो आप ब्रांड हैं। एम आई राइट या रॉन्ग? तो ब्रांड बनने के लिए आपको मेहनत करना होगा, दिन रात मेहनत करना होगा, तब जाकर आप ब्रांड बनेंगे। और हमने वो कोशिश किया है। विशेष हमारे बिहार के जनता हैं, बिहार के लोग हैं, बिहार की माताएं एवं बहनें हैं, बिहार के सभी लोग हैं जो इस चीज़ को हमें उम्मीद है कि सराहनीय समझेंगे और समझेंगे।
तो यहाँ पर कहीं ना कहीं आप बिहार में देख रहे होंगे कि कई अस्पताल हैं और जहाँ पर आप जाएंगे वहाँ पर आईसीयू लिखा रहता है, एनआईसीयू लिखा रहता है, लेकिन उस तरह की कोई समुचित व्यवस्था नहीं होती है। यानी कि जो बिहार के अन्य स्वास्थ्य विभाग है या फिर व्यवस्था है वह रेंगता हुआ नजर आएगा, स्वास्थ्य केंद्र जो है वही बीमार नजर आएगा। तो क्या बीमार लोगों का इलाज करेगा? और सर, बिहार वासियों को क्या संदेश देना चाहेंगे, क्या उद्देश्य है उन लोगों के लिए जो बेसहारे हैं?
देखिए, हमारा देखिए, सबसे पहली बात, जो बेसहारे हैं उनके लिए हमारी पॉजिटिव सोच ये है कि वो बेसहारा अपने आप को मत समझे। यदि किसी प्रकार का ऐसा समस्या है तो बेधड़क doctor Shanti SB Singh hospital आएँ। हमारे मैनेजर हैं मिस्टर पांडे जी, उनसे मिलें, वो सारी चीज़ बताएंगे और बहुत अच्छा इलाज होगा।
तो कहीं ना कहीं बेसहारे लोगों के लिए निराशा की कोई बात रही नहीं, क्योंकि बि- अ, बिहार की राजधानी patna में राजेंद्र नगर के पास एक प्राइम लोकेशन है जहां पर डॉक्टर एसबी सिंह अस्पताल का उद्घाटन होना है 11 जून को। और किसी भी लोगों को ऐसा लगता है, ऐसा महसूस करते हो कि हम बेसहारे हैं, तो उस बेसहारे लोगों का सहारा बनने का काम कर रहे हैं आईआईएमटी ग्रुप के सारे चिकित्सक और यहाँ के managing director mister Manish Kumar sir. अंत अंत में कुछ बिहारवासियों हैं उनके।
मैं बहुत बड़ा लाइन कहता हूँ, कोशिश करने वाले की कभी हार नहीं होती है। मौत के मुंह से भी उसको बचाया जा सकता है, बशर्ते आप उसको कोशिश करते, सही समय पे करते। तो अब वो समय है कि मैं आपके लिए रेडी हूँ, हमारी पूरी टीम आपके लिए रेडी है, पूरी डॉक्टर टीम, पूरी मैनेजमेंट टीम, पूरी एसोसिएट टीम पूरे बिहार के लिए twenty four by seven ready है। यदि किसी प्रकार की समस्या आती है हमारे हॉस्पिटल से रिलेटेड, इमीडिएट आप हमसे भी कांटेक्ट कर सकते हैं।
एक बार कॉन्टैक्ट नंबर अपना बता सकते हैं?
Double nine double nine six four eight nine five two.
तो आपको हिचकिचाने की ज़रूरत नहीं है। आप अगर तंगी से जूझ रहे हैं तो आप ज़रूर एक बार कांटेक्ट करें इस कॉन्टैक्ट नंबर पे, और आपके किसी तरह की कोई समस्या हो बीमारी से रिलेटेड तो उसका निराकरण अवश्य होगा। सर, जुड़े रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद सर।